Hey guys, what's up? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है केरन और ये है Tech Update का 3rd एबिसोड तो जिन लोगों को नहीं पता है, उन लोगों को बता देती हूँ कि इस सिरीज में जितने भी कोई छोटे-मोटे न्यूज होते हैं, अपडेट्स होते हैं जिन पर में एक डेलिकेटिट वीडियो नहीं बना पाती, उन सब को कम्बाइन करके में एक वीडियो बना देती हूँ, जिससे आप लोगों को भी पता चल जाए कि Tech World में आखे चल क्या रहा है तो दोस्तों सबसे पहला जो न्यूज है वो आ रहा है ओपो की तरफ से कि ओपो R17 और ओपो R17 प्रो फाइनली लॉंच हो गए है, जिसमें से ओपो R17 जिसमें हमें Snapdragon 670 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, उसका प्राइस रखा गया है 37,000 रूपीज और ओपो R17 प्रो जिसमें हमें Snapdragon 710 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, उसका प्राइस रखा गया है 46,000 रूपीज तो अब अगर honestly बोलू तो दोनों ही फोन जिस प्राइस में लॉंच हुए हैं, वो बिल्कुल भी अपनी प्राइस को वर्थ नहीं करते हैं हाँ, ओपो R17 प्रो में हम लोगों को Superbook, Charging, Triple Year, Camera वगेरा वगेरा देखने को मिल जाता है जबकि आजकल स्रिप, Unboxing, and First Impression का वीडियो बना के छोड़ देते हैं, जो कि बहुत गलत बात है खेर अब जो next update है, वो ये है कि Mizu के भी तीन स्मार्टफोन लॉंच हो गए हैं, M60, C9, and M16 जिन में से जो M16 है, वो बहुत ही कमाल का स्मार्टफोन लग रहा है, जिसमें हमें Snapdragon 845 प्रोसेसर मिल रहा है 12 प्लस 20 मेगापिक्सल के डूल रियर कैमरा, and 20 मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरा के साथ इसमें हमें Type-C and Fast Charging का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा, बट कमी ये है कि इस फोन का बैटरी काफी कम है, मतलब 3,010 mAh का and Mizu जैसी कंपनी का एक प्रोब्लम ये भी होता है, कि इनका After Sell सर्विस का कोई भरोसा नहीं होता वैसे फोन तो ठीक है, बट फिर भी मुझे नहीं लगता कि ये फोन इंडियन मार्केट में कुछ कमाल कर पाएगा and अब जो नेक्स अपडेट है वो आ रहा है एसूस की तरफ से, तो एसूस का जो नेक्स अपकमिंग स्मार्टफोन है एसूस जैनफोन मैक्स प्रो एमटू, उसका पेज फिलिपकार्ट पर आ गया है और वहाँ पर ये हाइलाइट किया गया है कि इस फोन का परफॉर्मस, कॉर्णिंग गोरिला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन एंड बिक बैटरी के साथ इस फोन का कैमरा भी बहुत ही कमाल का होने वाला है क्योंकि इसमें हमें सोनी का तो कोई सेंसर देखने को मिल जाएगा तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि ये फोन टोटली एक परफेक्ट वैलेंस स्मार्टफोन होने वाला है 14-15,000 की रेंज पे तो अगर आप लोग फ्लिपकार्ट की इस बिक शॉपिंग सेल में कोई स्मार्टफोन खरीदने का सोच रहे हो और इसी प्राइस में तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप लोग एक बार एक बार एक फोन लाँच हो रहा है 11 दिसेंबर को अब जो नेक्स अपडेट है वो आ रहा है POCO F1 यूजर्स के लिए कि उनको बहुत ही जल्द एक OT अपडेट मिलने वाला है जिसमें कैमरा में कुछ इंप्रूमेंट्स देखने को मिल जाएंगे जैसे पहले स्लो मोशन में 240 fps तक ही रिकॉर्ड कर सकेते तो अभी 960 fps तक रिकॉर्ड कर सकेंगे और लो लाइट फोटोग्राफी में भी काफी इंप्रूमेंट देखने को मिलेगा तो दोस्तो बस यही थे आज के कुछ टेक अपडेट्स अगर वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी तो चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलेगा